नमस्कार दोस्तों, मैं विनीता SANSKRITI IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में हम सितंबर 2023 माह में जो भी साइंस एंड टेक के टॉपिक चर्चा में रहे उन पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और साथ ही साथ उनसे संबंधित जो प्रश्न हैं उन पर भी चर्चा करते चलेंगे। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला टॉपिक क्या है। पहला टॉपिक है हमारा वाई गुणसूत्र यानी कि वाई क्रोमोसोम। देखिए वाई क्रोमोसोम अभी चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि जो हमारे साइंटिस्ट हैं इन्होंने क्या करा है, जो एक्स वाई क्रोमोसोम है इसका एक सिरे से दूसरे सिरे तक पूरी सीक्वेंसिंग करी है। तो ये होता क्या है कि जो हमारा क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम आपने देखा होगा इस तरीके की एक संरचना आपको जब आप बायोलॉजी पढ़ते हैं तो दिखाई देती है। इस क्रोमोसोम के सिरे पर, एक सिरे पर क्या होता है, टेलोमेयर होता है और दूसरे सिरे पर भी टेलोमेयर होता है। तो ये टेलोमेयर टू टेलोमेयर यानी कि टी टू टी एक सीक्वेंसिंग की गई है। इस सीक्वेंसिंग के लिए तकनीक कौन सी यूज़ करी गई है, तो इस सीक्वेंसिंग के लिए तकनीक यूज़ करी है लॉन्ग रीड अनुक्रमण तकनीक यानी कि लॉन्ग रीड सीक्वेंसिंग तकनीक यहाँ पर यूज़ करी गई है। दो तरीके की तकनीक यूज़ करी जाती है, एक होती है शॉर्ट रीड, एक होती है शॉर्ट रीड तकनीक और दूसरी होती है लॉन्ग रीड। तो यहाँ पर जो साइंटिस्टों ने तकनीक यूज़ करी है वो लॉन्ग रीड सीक्वेंसिंग तकनीक का यूज़ करा है। अब देखिए इस तकनीकी के माध्यम से होगा क्या कि जो हमारे वाई क्रोमोसोम में जो भी चेंजेस आए हैं उसकी सीक्वेंसिंग में जो चेंजेस आए हैं उसके बारे में पता चलेगा। उस सीक्वेंसेस चेंजेस की वजह से जो रोग हुए हैं, जो बीमारियां हुई हैं, उनका हम पता लगा पाएंगे और उनसे कैसे निदान पाना है, किस तरीके से उसका उपचार करना है, ये साइंटिस्ट हमारे खोज पाएंगे। तो चलिए आगे चलते हैं और देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया टेलोमियर टू टेलोमियर यानी कि टी टू टी सीक्वेंसिंग किया गया है। और ये टेलोमियर क्या होता है, तो ये जो हमारा क्रोमोसोम होता है उस पर एक डीएनए अनुक्रम होता है और साथ ही साथ कुछ प्रोटीन की संरचना होती है। ये एक क्रोमोसोम के सिरे पर होती हैं और ये करती क्या है, तो हमारे क्रोमोसोम को ये सुरक्षा प्रदान करती हैं, उसकी रक्षा ये करती है। अब यहाँ पर जीनोम अनुक्रमण यानी कि जीनोम सीक्वेंसिंग क्या होता है, हमारी बॉडी में डीएनए होता है, आप सभी जानते हैं डीएनए क्या करता है, हमारी जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है उसे कैरी करता है। यानी कि हमारी स्किन का कलर क्या है, हमारी जो आई लैशेस हैं, हमारी आंखों की जो पुतलियां हैं उनका कलर कैसा है, हमारे बाल कैसे हैं, ये सारी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन इसके साथ और भी बहुत सारी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन ये अपने साथ कैरी करता है। तो यहाँ पर किया क्या जा रहा है, जो हमारे डीएनए होता है उसके स्टैंड्स होते हैं, उसमें बेस होते हैं और उनका एक पूरा युग्म होता है, यानी कि सीक्वेंसिंग चलती है। जैसे कि उसमें होता है टी जी सी ए, इस तरीके के हमारे यहाँ पर युग्म बने होते हैं, बेसिस के युग्म बने होते हैं। इनकी सीक्वेंसिंग की जाएगी, इनको सीक्वेंसिंग करके इनका पूरा एक सटीक क्रम पता लगाया जाएगा। और इसकी सहायता से होगा क्या, इस सीक्वेंसिंग की सहायता से जो हमारा वाई क्रोमोसोम है उससे संबंधित जो जीन में आया हुआ बदलाव है उसके कारण जो रोग हो रहे हैं उनका हम पता लगा पाएंगे, जैसा हमने स्टार्टिंग में बताया था। अगर हम किसी बीमारी का पता लगा पाएंगे तो उसका उपचार कैसे करना है, उससे निदान कैसे पाना है, ये भी हम आसानी से पता लगा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं कि क्रोमोसोम होते क्या हैं। तो क्रोमोसोम क्या होते हैं, आप सभी जानते हैं कि जितनी भी बॉडीज़ हैं, चाहे हम हैं, चाहे कोई पशु है, चाहे हमारे प्लांट्स हैं, ये सारी जो बॉडीज़ हैं इनकी बॉडीज़ किससे बनी होती हैं, तो ये किससे बनी होती हैं, सेल से बनी होती हैं, कोशिका से बनी होती हैं। इस सेल के अंदर क्या होता है, एक न्यूक्लियस होता है और ये न्यूक्लियस के अंदर पाए जाते हैं गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम। अब इन क्रोमोसोम में क्या होता है, तो डीएनए और साथ ही साथ प्रोटीन से बनी हुई एक, एक थ्रेड लाइक संरचना होती है, यानी कि धागे नुमा एक संरचना होती है, बहुत ही पतले थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, बहुत लंबे लंबे। इनका कार्य क्या होता है, तो ये एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक जीनोमिक जानकारी को पहुंचाते हैं, यानी कि एक सेल से दूसरी सेल तक जो हमारी जीनोमिक इंफॉर्मेशन है उसे कैरी करते हैं। अब यहाँ पर हम अगर बात करते हैं सिर्फ मनुष्यों की, पशुओं की और प्लांट्स की बात ना करके अगर सिर्फ मनुष्यों की बात करते हैं तो हम मनुष्यों के अंदर कितने क्रोमोसोम होते हैं, तो 46 क्रोमोसोम हमारे अंदर होते हैं। और ये कहा जाता है कि जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो पेयरिंग में होते हैं, तो टोटल कितने पेयर हुए, तो 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम हमारी बॉडी में होते हैं। अब मनुष्य में जो ये 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, इसमें से जो 12 युग्म होते हैं यानी कि जो 12 पेयर होते हैं उन्हें कहा जाता है कि ये ऑटोसोम होते हैं, अलैंगिक होते हैं। सिर्फ एक क्रोमोसोम का जो युग्म होता है वो क्या पता लगाने के लिए यूज़ किया जाता है, लिंग का पता लगाने के लिए उसका यूज़ किया जाता है कि ये मादा है या नर है। अब ये पता कैसे चलता है, मान लीजिए ये हमारा क्रोमोसोम है, अगर वो एक्स एक्स होगा तो क्या होगा, ये फीमेल होगा, फीमेल होगा, और अगर वाई है तो क्या होगा, मेल होगा। तो एक्स वाई होने पर मेल होता है। तो मेन जो पता लगता है किससे पता लगता है, अगर वाई क्रोमोसोम है तो आप ये कहेंगे कि जो भी जिसका भी ये डीएनए हमने लिया है, जिसका भी ये क्रोमोसोम है, अगर उसमें वाई क्रोमोसोम है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एक पुरुष है। चलिए आगे देखते हैं, आगे हम वाई क्रोमोसोम के बारे में जान लेते हैं। वाई क्रोमोसोम का यूज़ किस लिए किया जाता है, तो लिंग का निर्धारण करने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे कि हमने आपको बताया कि एक एक्स क्रोमोसोम होता है, अगर क्रोमोसोम एक्स एक्स है तो क्या होगा, फीमेल है, और अगर एक्स वाई है तो क्या कहा जाएगा, मेल है। तो मेन किसकी वजह से पता लग रहा है, वाई की वजह से, एक्स तो दोनों में ही है, तो वाई क्रोमोसोम होगा तो उससे क्या पता लगेगा कि ये पुरुष है, इससे लिंग निर्धारण होता है। अब देखिए ये वाई क्रोमोसोम जो होता है ये पुरुषों में होता है और ये क्या करता है, जो हमारी टेस्टिस होती हैं उसके लैंगिक लक्षणों का विकास करता है। और अगर यही वाई क्रोमोसोम किसी स्त्री के एक्स क्रोमोसोम के साथ जुड़ जाता है तो क्या होता है, एक नर संतान का जन्म होता है, एक्स वाई क्रोमोसोम बनता है और एक नर संतान का जन्म होता है। अब ये जो वाई क्रोमोसोम का स्थानांतरण होता है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक, तो ये वाई क्रोमोसोम का जो स्थानांतरण होता है वो सिर्फ नर संतानों में होता है, क्योंकि पुरुषों में वाई क्रोमोसोम पाया जाता है। तो नर संतानों में जब इसका स्थानांतरण होता है तो उसमें किसी भी तरीके का कोई चेंजेस नहीं होता, Y chromosome as it is एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जाता है। इसीलिए जो वाई गुणसूत्र होते हैं, वाई गुणसूत्र से या क्रोमोसोम से कभी स्टडी करके हम क्या पता लगा सकते हैं, किसी भी अगर कोई मेल है तो उसके जो वंशानुगत हैं, पुरुष जो पूर्वज थे यानी कि पितृवंश की जो वंशावली है उनसे प्रत्यक्ष संबंध हम पता लगा सकते हैं। बेहतरी से हमें ये पता लग सकता है कि इनके जो पूर्वज थे वो कैसे थे, कौन थे। चलिए आगे देख लेते हैं इससे संबंधित प्रश्न। प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है कि मातृ वंशावली के साथ प्रत्यक्ष संबंध का वर्णन करते हैं, तो ये कथन क्या है, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि किसके साथ करते हैं, मातृ नहीं, ये पितृ वंशावली के साथ जो प्रत्यक्ष संबंध है उनका वर्णन करते हैं। और जो टेस्टिस होती हैं उसके लैंगिक लक्षणों का विकास करते हैं, ये हमारा कथन सही हो जाएगा क्योंकि ये पुरुषों में होता है और पुरुषों के अंदर जो लैंगिक विकास होता है उसमें ये मदद करते हैं। तीसरा कथन कह रहा है एक्स गुणसूत्र से जुड़कर मादा संतान उत्पन्न करते हैं, वाई क्रोमोसोम नर संतान उत्पन्न करते हैं, मादा संतान उत्पन्न नहीं करते, तो ये भी हमारा कथन गलत हो जाएगा। अब देखिए पिछले साल जो हमारा UPSC का ट्रेंड रहा उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे आपके क्वेश्चन बनाया है। इसमें क्या कह रहा है, उपरोक्त में से कितने वाई गुण सूत्र के प्रकार्यात्मक के संदर्भ में सही हैं, यानी कि यहाँ पे आपको बता रहा है कि वाई गुण सूत्र के संबंध में कितने सही हैं, तो कौन-कौन से सही हैं, केवल एक कथन हमारा सही है। अभी जो UPSC का ट्रेंड रहा है, पहले UPSC किस तरीके से पूछता था कि केवल एक, एक और दो, एक और दो सभी, या उपरोक्त में से कोई नहीं, इस तरीके का ट्रेंड था। अब क्या पूछ रहा है कि ऊपर तीन कथन अगर दिए हैं तो इनमें से एक सही है या दो सही हैं या तीन सही हैं, तो यहाँ पर कितना सही है, एक सही है, तो हम क्या लगाएंगे, केवल एक, यानी कि केवल एक कथन इसमें से सही है। चलिए अपना अगला टॉपिक देख लेते हैं। अगला टॉपिक क्या है, अगला टॉपिक है हमारा वैनेडियम। वैनेडियम क्या होता है? वैनेडियम एक मिनरल है और इसको किस सिंबल से डिनोट किया जाता है, तो इसे वी से डिनोट किया जाता है। इसका एटॉमिक नंबर, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो एटॉमिक नंबर की अगर हम बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर 23 होता है। अब ये जो है पहली बार जो भारत के अपतटीय तलछट हैं उसमें वैनेडियम पाया गया है। तो भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के शोधकर्ताओं ने अभी गुजरात में जो खंबात की खाड़ी है वहाँ पर वैनेडियम की खोज की है, वहाँ पर उन्हें वैनेडियम की प्राप्ति हुई है। अब देखते हैं कि ये कैसे खोजा गया है। जो खंबात की खाड़ी है वहाँ पर किया क्या गया, वहाँ से कुछ नमूने कलेक्ट किए गए और नमूनों में टाइटेनोमैग्नेटाइट नाम का एक अयस्क था। ये अयस्क में होता क्या है, इस अयस्क में वैनेडियम की प्राथमिक स्रोत होते हैं, यानी कि इसमें वैनेडियम पाया जाता है और ये जो है विश्व में 88% वैनेडियम के स्रोत हैं, यानी कि 88% जो वैनेडियम मिलता है वो किससे मिलता है, तो टाइटेनोमैग्नेटाइट से ये मिलता है। अगर बात करें भारत की, तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि भारत में पहली बार जो है अब तटीय तलछट में वैनेडियम की मौजूदगी पाई गई है, वैनेडियम को पाया गया है। चलिए वैनेडियम के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। वैनेडियम क्या है, एक क्रिस्टलीय मिनरल है और ये जो है एक रासायनिक तत्व होता है जिसका रासायनिक संकेत वी होता है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि ये वी सिंबल होता है इसका। और इसकी परमाणु संख्या कितनी होती है, एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो एटॉमिक नंबर इसका 23 होता है। अब यहाँ पर आपको बताएं कि जो महाद्वीपीय पर्पटी पर पाए जाने वाले जो शीर्ष तत्वों में इसे कितने स्थान पर रखा गया है, तो इसे 22वें स्थान पर रखा गया है। यानी कि जो महाद्वीप की पर्पटी होती है, क्रस्ट जो होती है, उस पर जो तत्व पाए जाते हैं उसमें से 22वें स्थान पर रखा गया है। वहीं भारत सरकार द्वारा निर्धारित किए गए क्रिटिकल 30 क्रिटिकल अगर मिनरल्स की बात करें तो उनमें भी ये शामिल है, उस सूची में भी ये शामिल है। चलिए आगे देख लेते हैं कि वैनेडियम का भंडारण कहाँ कहाँ पर है। अगर हम वैश्विक स्तर की बात करते हैं तो वैश्विक स्तर पर ब्राज़ील में दुनिया का वैनेडियम का सबसे बड़ा निर्यातक देश है, यानी कि जो ब्राज़ील है वो सबसे ज़्यादा निर्यात करता है वैनेडियम का। अगर बात करते हैं तो विश्व में वैनेडियम का जो निर्यात हो रहा है उसका एक चौथाई जो निर्यात है वो किसके द्वारा किया जाता है, तो ब्राज़ील के द्वारा किया जाता है। इसके बाद कौन आता है, इसके बाद रूस और दक्षिण अफ्रीका का स्थान आता है। भारत में अगर बात करते हैं तो भारत की जो खान ब्यूरो है, भारतीय खान ब्यूरो के अनुसार भारत में वैनेडियम के कुल अनुमानित भंडारण कितने हैं, तो 24.63 मिलियन टन का टोटल भंडारण है यहाँ पर। और 2021 में अरुणाचल प्रदेश में भी वैनेडियम के भंडार पाए गए थे, इनकी खोज की गई थी। चलिए वैनेडियम के उपयोग की बात कर लेते हैं। वैनेडियम का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, तो इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, वैनेडियम रेडॉक्स फ्लो बैटरी में किया जाता है। अब देखिए ये बैटरी होती क्या है, जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे जो सेलफोन्स होते हैं, हमारे जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होते हैं और साथ ही साथ जो हम लैपटॉप वगैरह यूज़ करते हैं उसमें हम कौन सी बैटरी का यूज़ करते हैं, लिथियम बैटरी का यूज़ करते हैं। तो ये जो वैनेडियम की बैटरी है ये बड़े पैमाने पर औद्योगिक परिचालन के लिए उपयुक्त होगी। जो लिथियम बैटरी है उसका उपयोग हम बड़े पैमाने पर औद्योगिक परिचालन के लिए नहीं कर सकते, सिर्फ अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, सेलफोन्स और लैपटॉप के लिए ही इसका यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ जो वैनेडियम की बैटरी होगी इसका जो लाइफ साइकिल होगा लाइफ साइकिल लंबा होगा और इसकी जो इससे जो अपशिष्ट निकलेंगे वो अपशिष्ट बहुत कम होंगे और उनका पुनः चक्रण किया जा सकेगा, उनकी रिसाइकलिंग भी की जा सकेगी। साथ ही साथ जो हम लिथियम की बैटरी देखते हैं उनमें होता क्या है, उनमें आग लग जाती है, वो असुरक्षित माना जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें जो इलेक्ट्रोलाइट यूज़ होता है वो ज्वलनशील होता है। तो यहाँ पे जो हमारा वैनेडियम है, वैनेडियम की बैटरी सुरक्षित है क्योंकि इसमें इलेक्ट्रोलाइट कौन सा यूज़ किया जा रहा है, तो जल को यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं इलेक्ट्रोलाइट के रूप में, जलीय इलेक्ट्रोलाइट को हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, जिसके कारण ये ज्वलनशील नहीं होती हैं और ये सुरक्षित बैटरी होती हैं। चलिए दूसरा देख लेते हैं कि जो हमारा वैनेडियम है ये बहुत ही मजबूत होता है और इसकी मजबूती के कारण इसे कहाँ यूज़ किया जाता है, स्टील उत्पादन में एक मिश्र धातु तत्व के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। अब वैनेडियम का यूज़ और कहाँ किया जाता है, तो इसकी जो मिश्र धातु बनती है उसका उपयोग हमारे परमाणु रिएक्टर में भी किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो वैनेडियम होता है ये जिस किससे जो मिश्र धातु बनी उस मिश्र धातु में तो जो न्यूट्रिशन अब्जॉर्प्शन की जो गुण होता है वो कम होता है, यानी कि न्यूट्रॉन अवशोषित करने से संबंधित गुण कम होते हैं। अब जो ये वैनेडियम है इसकी मजबूती ज़्यादा है, साथ ही साथ ये जो है हल्का होता है और इसका जो ऊष्मा प्रतिरोध होता है वो गुण होता है, इसमें ऊष्मा को ज़्यादा प्रतिरोधित करता है। तो इसी गुणों के कारण इन्हें कहाँ यूज़ किया जा रहा है, तो एरोस्पेस और विमानन संबंधी जो घटक हैं उनके विनिर्माण में इसका प्रयोग किया जा रहा है। चलिए इससे संबंधित हम प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न कहता है कि वैनेडियम के बारे में निम्नलिखित में से गलत हैं। आपसे क्या पूछ रहा है, गलत है, इसे मार्क कर लीजिएगा। तो पहला क्या है, पहला है ये क्रिटिकल मिनरल है, तो ये हमारा सही हो जाएगा क्योंकि भारत ने जो सूची जारी करी है 30 क्रिटिकल मिनरल्स की, उस सूची में ये शामिल है। दूसरा ये कह रहा है ये टाइटेनोमैग्नेटाइट से अधिकांश प्राप्ति होती है, तो विश्व में 88% जो वैनेडियम है उसकी प्राप्ति किससे होती है, तो टाइटोमैग्नेटाइट से होती है। तीसरा कह रहा है इसकी परमाणु संख्या 23 है, ये भी हमारा सही है और इसे डिनोट किससे किया जाता है, तो वी से इसे डिनोट किया जाता है। चौथा कह रहा है कि चिली विश्व में सबसे बड़ा निर्यातक है, तो ये हमारा कथन गलत हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, क्योंकि चिली नहीं, कौन है सबसे बड़ा निर्यातक, तो ब्राजील सबसे बड़ा निर्यातक है जो कि विश्व का एक चौथाई निर्यात करता है। चलिए अपना अगला टॉपिक देख लेते हैं। अगला टॉपिक है हमारा मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज। अब ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ की जो खुराक है इसको अभी खरीदने का निर्णय लिया गया है। क्यों? क्योंकि ये क्या करती है, नीपा वायरस से निजात दिलाती है, नीपा वायरस से निपटने में हेल्प करती है। तो अभी क्या हुआ है, केंद्र सरकार ने नीपा वायरस से निपटने के लिए ऑस्ट्रेलिया से मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को खरीदने का निर्णय लिया है। ये पहली बार नहीं है, इससे पहले वर्ष 2018 में जब केरल में नीपा वायरस बहुत ज़्यादा फैला था तब भी भारत ने इस मोनोक्लोनल एंटीबॉडी का आयात किया था और उसे खरीदा था। कहाँ पर? केरल में जब नीपा वायरस फैला था। कब फैला था? तो 2018 में। चलिए देख लेते हैं ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ होती क्या है। जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ होती हैं ये कृत्रिम एंटीबॉडीज़ होती हैं। ये जो हमारे प्रतिरक्षा तंत्र की जो कार्यप्रणाली होती है उसकी नकल करती हैं। अब इसका जो उत्पादन किया जाता है वो एक विशेष तकनीकी माध्यम से किया जाता है। इसमें किया क्या जाता है, मनुष्य के ब्लड से एक एंटीबॉडी निकाली जाती है और उसका क्लोन तैयार करा जाता है। क्लोन क्या होता है कि आप सभी को पता होगा कि जो चीज़ है जिसका भी हम क्लोन तैयार करेंगे वो एज it is उसी की तरह कार्य करेगा और उसी के जैसा दिखाई देगा। तो क्या है, मनुष्य से जो एंटीबॉडी निकाली उसका हमने क्लोन तैयार करा। अब यहाँ पर क्या है, हम सिर्फ एक ही एंटीबॉडी का यूज़ कर रहे हैं, इसलिए इसे क्या कहा गया है, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी। तो ये जो केवल एक एंटीबॉडी का क्लोन होता है और ये केवल एक ही एंटीजन से ही आबद्ध होता है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो ये निकाला जाता है सेल या जो एंटीबॉडीज़ ली जाती हैं, किससे ली जाती हैं, मूल कोशिका जो होती है इसकी मूल कोशिका से प्राप्त की जाती है और ये एक ही मूल कोशिका की जो बी कोशिकाएं होती हैं उनसे इसे निर्मित किया जाता है। चलिए आगे देखते हैं कि मोनोक्लोनल होता है तो यहाँ पर पॉलीक्लोनल भी होता है। पॉलीक्लोनल में क्या होता है कि एक से ज़्यादा एंटीबॉडीज़ ली जाती हैं और एक से ज़्यादा उन एंटीबॉडीज़ के क्लोन तैयार किए जाते हैं। और यहाँ पर होगा क्या, वहाँ क्या हो रहा था कि वो एक ही मूल कोशिका से प्राप्त जो बी कोशिका थी उनसे निर्मित हो रहे थे, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, ये अलग-अलग कोशिकाओं की बी कोशिकाओं द्वारा ये स्रावित होंगे, यानी निर्मित इनको किया जाएगा। इनका उपयोग कहाँ किया जाता है, पोलोक्लोनल एंटीबॉडीज़ का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, तो कैंसर, इबोला और एचआईवी के उपचार में इसका प्रयोग किया जाता है। अब देखिए जो हमारे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ होते हैं ये वर्क किस तरीके से करते हैं। मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ जो हमारा वायरल एनवेलप होता है उस पर क्या करते हैं, उसके किसी एक हिस्से पे प्रभावी ढंग से बन जाते हैं, उसके साथ अटैच हो जाते हैं। अब जब ये एनवेलप मानव शरीर में प्रवेश पाना चाहते हैं तो उन्हें करना क्या होता है, मानव की कोशिकाओं से वो जुड़ जाते हैं वो एनवेलप, और इस तरीके से जो हमारे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ हैं वो क्या करती हैं, वायरस को प्रभावी ढंग से निष्क्रिय कर देती हैं, उसे ख़त्म कर देती हैं। अब इससे संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या कहता है, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन क्या है, पहला कथन है नीपा वायरस के उपचार के लिए भारत ने ऑस्ट्रेलिया से इसे आयात किया है। तो यहाँ पर ये कथन गलत हो जाएगा क्योंकि आयात नहीं किया है, अभी अभी सिर्फ आयात करने का निर्णय लिया है।
सिर्फ निर्णय लिया है, अभी आयात नहीं किया गया है, तो ये कथन गलत हो गया। दूसरा आपसे कह रहा है ये कृत्रिम एंटीबॉडीज हमारी प्रतिरक्षा तंत्र की कार्यप्रणाली की नकल करती हैं, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। जिस तरीके से हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली तंत्र कार्य करता है ये बिल्कुल उसकी नकल करके उसी तरीके से कार्य करती है। तीसरा कथन क्या कह रहा है, ये मिश्रित एंटीबॉडी के क्लोन होते हैं और केवल एक ही एंटीजन से ही आबद्ध होते हैं। मैंने आपको क्या बताया, जो मोनोक्लोनल होते हैं वो एक एंटीबॉडीज के होते हैं, उसमें मिश्रित एंटीबॉडीज नहीं, एक एंटीबॉडीज होती है मोनोक्लोनल में। पॉलीक्लोनल में मिश्रित एंटीबॉडीज होती हैं। तो ये वाला कथन भी हमारा गलत हो जाएगा। यहाँ पर सिर्फ एक ही कथन सही है। यहाँ कह रहा है उपरोक्त में से कितने कथन सही नहीं है, क्या पूछ रहा है आपसे, कितने कथन सही नहीं है, तो दो कथन हमारे सही नहीं है, तो आंसर हमारा बी हो जाएगा। यहाँ आंसर बी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला टॉपिक क्या कहता है। अगला टॉपिक है हमारा जीन ड्राइव प्रौद्योगिकी। अब देखिए ये जीन ड्राइव टेक्नोलॉजी है क्या, हाल ही में क्या हुआ है, भारत, ब्राज़ील और पनामा ने क्या करा है, अनुवांशिक रूप से संशोधित मच्छरों का उपयोग करके कुछ परीक्षण किया है। अब इस परीक्षण को किया कहाँ पे गया है, तो खुले में ये परीक्षण किया गया है, लेकिन कुछ नियंत्रित दशाओं में ये परीक्षण हुआ है। अब इस परीक्षण के बाद क्या हल निकाला गया है, इस परीक्षण के बाद यही देखा गया कि जो हमारे मच्छर हैं उनकी आबादी में तकरीबन नब्बे प्रतिशत तक कमी दर्ज की गई है। चलिए देखते हैं आगे। जैसे मैंने आपको बताया कि इस परीक्षण के दौरान मच्छरों की आबादी में नब्बे प्रतिशत की कमी पाई गई है और जो हमारा आनुवंशिक संशोधन हुआ उस आनुवंशिक संशोधन के द्वारा मच्छरों के प्रजनन को बाधित करके उनकी आबादी को क्रमिक रूप से नियंत्रित करने में सहायता मिली है। यानी कि किया क्या गया है, जो हमारी जीन ड्राइव टेक्निक है उसके माध्यम से कुछ अनुवांशिक संशोधन किए गए और उस उन संशोधनों के फलस्वरूप हुआ क्या कि हमारे जो मच्छर हैं उनकी आबादी कम हुई है। अब देख लेते हैं इस जीन ड्राइव टेक्निक के बारे में, ये क्या है। तो ये एक प्रकार की हमारी अनुवांशिक इंजीनियरिंग तकनीक है। इसमें होता क्या है, जो हमारा मेंडेलियन वंशानुक्रम के नियम हैं उन्हें बदलने के लिए जीन को संशोधित किया जाता है। अब तक जो हमारा मेंडेलियन वंशानुक्रम है उसमें क्या कहा जाता है कि जो माता-पिता के ही कुछ अनुवांशिक लक्षण जो है बच्चों में स्थानांतरित होते हैं और अगर हम उसमें कहीं जीन में संशोधन करते हैं तो वह आगे के वंश में स्थानांतरित नहीं होता। तो इसी को चेंज किया गया है, इसी में संशोधन किया गया है, जीन संशोधन किया गया। इस तकनीक से किया क्या गया है, जीन अनुवांशिक रूप से वंशानुक्रम में शामिल हो जाएगा, यानी कि जिस भी जीन में हमने संशोधन किया है वो वंशानुगत शामिल हो जाएगा, आगे की वंशों में उसका स्थानांतरण हो जाएगा। अब इस जीन ड्राइव के प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं?
इसमें सबसे पहले हमें क्या चाहिए होगा, तीन मुख्य घटक हैं। सबसे पहले हमें वो जीन चाहिएगा जिसे हमें डीएनए में शामिल करना है। किसी के डीएनए में जिस जीन को शामिल करना है वो जीन हमें चाहिएगा, उस वो एक प्रमुख घटक हो गया। दूसरा क्या हुआ, डीएनए को जब हम काटेंगे उस जीन को उस डीएनए में रखने के लिए हमें डीएनए में कट लगाना पड़ेगा, तो उसके लिए एंजाइम की ज़रूरत होगी। सी ए एस नाइन एंजाइम चाहिएगा डीएनए को कट करने के लिए। और फिर तीसरा कह रहा है क्रिस्पर। क्रिस्पर क्या है कि जो एंजाइम कहाँ पे कट लगाना है ये किससे पता लगेगा, तो क्रिस्पर ये बताएगा कि हमें डीएनए को कहाँ से काटना है। ये प्रोग्रामेबल डीएनए अनुक्रम है जो ये निर्धारित करेगा कि एंजाइम को डीएनए को कहाँ से काटना है। अब अगर बात करते हैं हम क्रिस्पर की, तो क्रिस्पर क्या है, ये एक रिपीटेटिव डीएनए अनुक्रम होते हैं। यह जीवाणु की प्रतिरक्षा प्रणाली का एक घटक होता है। इसमें होता क्या है, जब किसी जीवाणु पर वायरस का हमला होता है तो जीवाणु आक्रमणकारी वायरस के डीएनए के टुकड़े को अपने क्रिस्पर रीजन में शामिल कर लेते हैं, ताकि अगर फिर से इस वायरस का हमला हो तो ये जो क्रिस्पर है ये क्या कर सके, ये जो जीवाणु है ये उस वायरस के डीएनए को नष्ट कर सके। चलिए आगे देखते हैं इसके परिणाम क्या हैं। पहला कि ये क्या होगा, जोड़े गए जीन को अगली पीढ़ी तक स्थानांतरित कर देगा, जिससे होगा क्या, जीन तेजी से आबादी में फैल जाएगा और मूल जीन को ये समाप्त कर देगा। जो हमारा मेंडेलियन वंशानुक्रम था वो क्या कह रहा था कि मूल जीन जैसे ही आगे के जीन बने रहेंगे, थोड़े बहुत चेंजेस होंगे, लेकिन ये क्या कह रहा है, ये मूल जीन को ही समाप्त कर देगा। और इसके उपयोग से, इसके उपयोग से क्या होगा, मलेरिया, डेंगू और जीका वायरस फैलाने वाले जो मच्छर हैं उनको ख़त्म किया जा सकेगा। अब इसके कारण कुछ समस्याएं भी उत्पन्न होंगी। वो सबसे पहली समस्या क्या है, जो हमारा पारिस्थितिकी तंत्र है उस पर ये दीर्घकालिक खतरा हो सकता है। क्यों? क्योंकि हमारा जो फूड चेन है उसमें कहीं ना कहीं ये असंतुलन पैदा कर देगा। दूसरा क्या है, इसका जो उपयोग है उस इसका उपयोग जो जैव आतंकवाद या दुर्भावनापूर्ण उद्देश्य से कुछ लोगों द्वारा किया जा सकता है। इससे संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या कहता है, प्रश्न कहता है हमारा जीन ड्राइव प्रौद्योगिकी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी सूचना गलत है। क्या पूछ रहा है आपसे, नोट कीजिए कि कौन सी सूचना हमारी गलत है। पहला कहता है कि यह एक प्रकार की अनुवांशिकी इंजीनियरिंग तकनीक है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि ये एक अनुवांशिकी इंजीनियरिंग तकनीक है, तो पहला कथन हमारा सही हो जाएगा। दूसरा कह रहा है इसके तहत जोड़े गए जीन अगली पीढ़ी तक स्थानांतरित हो जाते हैं। ये टेक्निक यूज़ ही इसलिए की गई है ताकि हम उसे जीन को, संशोधित जीन को आगे ट्रांसफ़र कर सकें, आगे स्थानांतरित कर सकें, तो ये भी हमारा सही हो जाएगा। तीसरा कह रहा है इसके उपयोग से मच्छरों की आबादी को कम करने के लिए किया जा रहा है।
हमने देखा कि कितने प्रतिशत तक आबादी कम हुई है। भारत, ब्राजील और पनामा में 90% तक परीक्षण करके पता चला है कि 90% तक मच्छरों की आबादी को कम किया गया है। चौथा कह रहा है इसके तहत हुए अनुवांशिक बदलावों को पुनः मूल रूप से लाया जा सकता है। हमने आपको क्या बताया कि जो मूल रूप से जो जीन है उसको पूरी तरीके से समाप्त कर दिया जाएगा, तो इसे फिर से मूल रूप में नहीं लाया जा सकता। तो आंसर क्या होगा इसका? हमारा आंसर हो जाएगा डी। सिर्फ डी गलत है, बाकी तीनों जो हमारे हैं 1 2 3 ये तीनों सही हैं। अगला टॉपिक देखते हैं। अगला टॉपिक है हमारा सीई क्रायोजेनिक इंजन। गगनयान मिशन लॉन्च होने वाला है, इसमें इस्तेमाल होने वाले सीई क्रायोजेनिक इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया गया है। अब जो हमारा गगन मिशन है इसे लेकर कौन जाएगा? इसे लेके जाने वाला जो प्रक्षेपण यान है यानी कि जो लॉन्च व्हीकल है वो कौन सा है? G S L V mark three, जो हमारा चंद्रयान थ्री को भी लेकर गया था। और इसके जो ऊपरी चरण है, ऊपरी चरण में यहाँ पर अब तक जो क्रायोजेनिक इंजन यूज़ होता था उसकी जगह पर अब यूज़ होगा सीई क्रायोजेनिक इंजन का यूज़ करके इसे भेजा जाएगा। क्रायोजेनिक इंजन क्या होते हैं पहले उन्हें समझ लेते हैं। ये जब अत्यधिक कम तापमान होता है यानी कि माइनस वन फिफ्टी से लेकर minus two seventy three degree centigrade पर भी ये जो इंजन है ये किसका उपयोग कर सकते हैं, तो ईंधन का ये प्रयोग कर सकते हैं। इतने कम तापमान पर ईंधन का ये जो क्रायोजेनिक इंजन होते हैं ये उपयोग कर सकते हैं। और ये जो ठोस और तरल प्रणोदक इंजनों की तुलना में अधिक शक्तिशाली होते हैं। और साथ ही साथ जो ये क्रायोजेनिक इंजन होते हैं, ये क्रायोजेनिक तकनीक जो होती है इसमें यूज़ की जाती है, उसमें जो तरल हाइड्रोजन को ईंधन के रूप में और जो तरल ऑक्सीजन होता है उसका यूज़ किया जाता है ऑक्सीकारक के रूप में। सामान्यतः क्या होता है, हमारा जो हाइड्रोजन होता है हाइड्रोजन गैस के रूप में मिलता है, ऑक्सीजन भी जो हमारा है गैस के रूप में मिलता है। अगर हम हाइड्रोजन को minus two fifty three degree centigrade पर ले जाएं हाइड्रोजन गैस को, तो ये किस में चेंज हो जाता है, ये लिक्विड में चेंज हो जाता है। और साथ ही साथ जो हमारी ऑक्सीजन गैस है वो minus one eighty three degree centigrade पर किस में चेंज हो जाती है, तो ये लिक्विड में चेंज हो जाती है। अब ये जो हमारा सीई क्रायोजेनिक इंजन है इसमें क्या किया जा रहा है, तो इसमें तरल ऑक्सीजन और तरल हाइड्रोजन प्रणोदकों के संयोजन का उपयोग करके एक गैस जनरेटर चक्र का उपयोग करने वाला क्रायोजेनिक इंजन बनाया जा रहा है। इसकी क्षमता कितनी होगी, तो इसकी क्षमता होगी 28 टन ईंधन की, यानी कि इतना ईंधन इस इंजन में हो सकेगा, आप रख सकेंगे। अब ये मैंने स्टार्टिंग में जैसे आपको बताया कि जो G S L V mark three है उसके ऊपरी चरण में, उसके ऊपरी चरण में इसका प्रयोग किया जाएगा। चलिए इससे संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या कह रहा है कि CE-20 क्रायोजेनिक इंजन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन क्या कह रहा है कि इसे गगनयान मिशन में इस्तेमाल करने की योजना है, तो ये हमारा सही है। दूसरा कहता है यह अत्यधिक उच्च तापमान पर ईंधन का उपयोग करने में सक्षम है, तो अत्यधिक उच्च तापमान नहीं, यहाँ पर क्या है अत्यधिक निम्न तापमान पर ईंधन का प्रयोग करता है। कितने तापमान पर, तो माइनस।
150 से कितने तक, माइनस two seventy three degree centigrade तक ये तापमान पर कार्य करता है। इस इंजन में हाइड्रोजन ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है। तो यहाँ पर पहला कथन हमारा सही है, दूसरा कथन गलत है। यहाँ पर हाइड्रोजन ईंधन के रूप में यूज हो रहा है, लेकिन कौन सा, लिक्विड हाइड्रोजन। तो देखा जाए तो ये भी हमारा सही हो जाएगा। तो इनमें से कितने कथन सही हो गए, केवल दो कथन हमारे सही हैं। चलिए अपना अगला टॉपिक देख लेते हैं। अगला टॉपिक क्या है, लिंग्रेंज पॉइंट। अब देखिए लिंग्रेंज पॉइंट अभी चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि हमने जो अपना आदित्य एल वन मिशन लॉन्च किया है, किस लिए लॉन्च किया है, तो सूर्य का अध्ययन करने के लिए इसे लॉन्च किया गया है। और कब लॉन्च किया गया है, तो 2 सितंबर 2023 को इसे लॉन्च किया गया। तो इसे लॉन्च करके कहाँ रखा गया, देखिए एल वन, एल वन से ही आप समझ रहे हैं कि एल वन एक लिंग्रेंज पॉइंट है। इस पॉइंट पर इसे रखा जाएगा, यहाँ पर इसे स्थापित किया जाएगा इसके आसपास। तो इसलिए लिंग्रेंज पॉइंट जो है अभी चर्चा का विषय बना हुआ है। तो भारत का ये पहला सौर मिशन है जो सूर्य का अध्ययन करने के लिए गया है। ये देखिए इस फिगर के माध्यम से हम ये समझते हैं कि लिंग्रेंज पॉइंट होते क्या हैं। देखो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सूर्य है, इधर ये पृथ्वी है। सूर्य का अपना कुछ गुरुत्वाकर्षण बल होगा, साथ ही साथ पृथ्वी का अपना कुछ गुरुत्वाकर्षण बल होगा। ऐसा पॉइंट जहां पर इन दोनों का गुरुत्वाकर्षण बल, मान लीजिए एल वन की बात हम कर लेते हैं, जहां पर इन दोनों का गुरुत्वाकर्षण बल एक दूसरे को निष्क्रिय कर दे, तो उस पॉइंट को कहा जाता है लिंग्रेंज पॉइंट। तो पांच लिंग्रेंज पॉइंट हैं, L one, L two, L three, L four और एल फाइव। इसमें से जो हमारी दो खंड हैं, यानी कि जिन दो खंडों के लिंग्रेंज पॉइंट की बात की जा रही है, सन और पृथ्वी के, इनके बिल्कुल बीचों बीच से होके जो एक काल्पनिक रेखा जाएगी, मान लीजिए ये एक काल्पनिक रेखा है जो इनके बिल्कुल बीचों बीच से जा रही है, तो इस पे जो भी पॉइंट हैं यानी एल वन, एल टू और एल थ्री, ये क्या है, ये हमारे अस्थाई, ये हमारे अस्थाई लिंग्रेंज पॉइंट है। और इस रेखा को आधार मानकर जो समबाहु त्रिभुज बना है उसका जो पॉइंट है यानी कि एल फोर और एल फाइव, ये क्या है, हमारे स्थायी लैग्रेंज पॉइंट हैं। ठीक, इतना आपको समझ में आया। अब देखिए जो हमारा आदित्य एल वन मिशन भेजा गया है, थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। एक तो इसे कब भेजा गया, 2 सितंबर 2023 को भेजा गया। साथ ही साथ इसे लेके जाने वाला हमारा जो लॉन्च व्हीकल था वो क्या था, तो वो था हमारा P S L V, P S L V C fifty seven, C fifty seven launch vehicle के द्वारा इसे लेके गया गया। और ये इस लॉन्च व्हीकल के पी एस एल वी की ट्वेंटी फिफ्थ उड़ान थी, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ बार इसने अपना कोई मिशन पूरा किया है।
अब ये जो हमारा आदित्य एल वन मिशन है इसे रखा कहाँ गया है, कहाँ पर इसे स्थापित किया जाएगा? तो सूर्य और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण प्रणाली के जो एल वन है, ये जो हमने बताया, ये जो एल वन लैग्रेंज पॉइंट है, इसके चारों ओर एक प्रभामंडल कक्षा है यानी कि हेलो ऑर्बिट है, उस हेलो ऑर्बिट में इसे स्थापित किया जाएगा। इसके चारों ओर जो हेलो ऑर्बिट है उसमें इसे स्थापित किया जाएगा। और ये कार्य क्या करेगा, तो जो सूर्य की ऊपरी वायुमंडल है यानी कि जो क्रोमोस्फीयर है और जो कोरोना है सूर्य का, उसका ये अध्ययन करेगा। चलिए आगे देख लेते हैं हमारे लैग्रेंज पॉइंट के बारे में। जैसे मैंने आपको बताया कि दो पिंडों वाली जो गुरुत्वाकर्षण प्रणाली के संदर्भ में लैग्रेंज पॉइंट अंतरिक्ष में ऐसे स्थान हैं जहां पर स्थापित पिंड या उपग्रह अपने नियत बिंदु पर बना रहता है। क्यों बना रहेगा? क्योंकि दोनों जो हमारे वहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल लग रहे हैं वो एक दूसरे को निष्क्रिय कर रहे हैं। क्यों बना रह रहा है? तो यहाँ पर आपको बता रहा है कि इस स्थान पर पिंडों के बीच में कार्य करने वाला जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो क्या कर रहा है, एक दूसरे को निष्प्रभावी कर रहा है, यानी कि एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहा है। इसलिए उस पॉइंट पर जिस भी उपग्रह को हम रखेंगे वो वहीं पर स्थित बना रहेगा, स्थिर रहेगा। और यहाँ पर होगा क्या कि हमारा जो ईंधन है, ईंधन की खपत भी कम हो जाएगी। देखो यहाँ दूसरे पॉइंट में आपको बता रहा है, इसका उपयोग उपग्रहों को दो पिंडों के मध्य न्यूनतम ईंधन खपत के साथ एक निश्चित बिंदु पर बने रहने के लिए किया जाता है। अब आपको बताएं कि कितने लैग्रेंज पॉइंट हैं, तो सूर्य और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण प्रणाली में कुल पांच लैग्रेंज पॉइंट हैं। कौन कौन से, जैसा स्टार्टिंग में बताया L one, L two, L three, L four और एल फाइव। ये L one, L two, L three जो है ये अस्थिर होते हैं और जो एल फोर और एल फाइव है ये स्थिर होते हैं। स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि एक बड़े पिंडों के बीच से जो एक काल्पनिक रेखा जाती है उस पर स्थापित जो लैग्रेंज पॉइंट होते हैं उन्हें कहा जाता है अस्थिर लैग्रेंज पॉइंट। और जो स्थिर लैग्रेंज पॉइंट होते हैं वो कहाँ पर होते हैं, बड़े द्रव्यमानों वाली जो केंद्र को जोड़ने वाली जो काल्पनिक रेखा होती है उससे निर्मित जो समबाहु त्रिभुज बनता है, जो ऐसे त्रिभुज बन रहा था, तो यहाँ पर जो पॉइंट होगा यानी कि एल फोर और एल फाइव जो है ये हमारे स्थिर लैग्रेंज पॉइंट होंगे। अब देखिए ये जो लैग्रेंज पॉइंट्स नाम रखा गया ये क्यों रखा गया है, यह एक इटली में जन्मे एक फ्रांसीसी गणितज्ञ थे जोसेफ लुई लैग्रेंज, इनके सम्मान में इन पॉइंट्स का नाम लैग्रेंज पॉइंट रखा गया। अभी आपको बता दें जो नासा और यूरोप स्पेस एजेंसी ने एक संयुक्त मिशन कराया है जिसका नाम क्या है, सोहो मिशन। उसे भी कहाँ स्थापित किया गया है, एल वन पॉइंट पर इसे स्थापित किया गया है। सोहो की फुल फॉर्म क्या है, solar and heliospheric observatory satellite. और साथ ही साथ नासा का एक जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है, ये एल टू लैग्रेंज पॉइंट पर स्थापित किया गया है। और इस टेलीस्कोप ने अभी हाल ही में, मतलब कि पिछले ईयर में यानी कि 2023 में K2-18B, K2-18b से एक जो हमारा एक्सोप्लैनेट है, यानी कि हमारे सौर मंडल से बाहर का एक प्लैनेट है, यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन जैसे कार्बनिक पदार्थों की अभी इसने खोज करी है। चलिए इससे संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, जो लैग्रैज पॉइंट जो होते हैं वो हमारे अंतरिक्ष में ऐसे स्थान होते हैं जहां पर स्थापित पिंड या उपग्रह न्यूनतम ईंधन खपत के साथ अपने नियत बिंदु पर बना रहता है। दूसरा जो लैग्रैज बिंदु होते हैं वो पिंडों के बीच कार्य करने वाले गुरुत्वाकर्षण बल एक दूसरे को निष्प्रभावी कर देते हैं। तो दोनों कथन सही हैं और जो दूसरा कथन है वो पहले कथन की सही व्याख्या कर रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर हो जाएगा ए। चलिए अगला टॉपिक देख लेते हैं। अगला टॉपिक क्या कहता है, तो अगला टॉपिक है हमारा WHO की उच्च रक्तचाप पर रिपोर्ट। पहली बार है जब WHO ने हाइपरटेंशन पर रिपोर्ट जारी करी है और इस रिपोर्ट का शीर्षक क्या रखा गया है, तो इस रिपोर्ट का शीर्षक है global report on hypertension the race against the silent killer. ये इस रिपोर्ट का शीर्षक रखा गया है। अब देख लेते हैं कि इस उच्च रक्तचाप की जो रिपोर्ट है उसके प्रमुख बिंदु क्या-क्या हैं, इसमें क्या-क्या चीज़ें कही गई हैं। ये वैश्विक स्तर पर एक रिपोर्ट जारी की गई है WHO की, जिसमें कहा क्या गया है, जो महिलाएं हैं, महिलाओं में जो हाइपरटेंशन है उसके कंपैरिजन में जो पुरुष हैं उनमें हाइपरटेंशन की स्थिति ज़्यादा पाई जाती है। यानी कि कहा है कि 32% महिलाओं में है और उससे 2% ज़्यादा स्थिति जो है पुरुषों में पाई जाती है, यानी कि 34% पुरुषों में उच्च रक्तचाप की स्थिति पाई जाती है। अगर बात करते हैं यहाँ पे हम सिर्फ भारत की, तो भारत की 31% जो आबादी है वो उच्च रक्तचाप से ग्रसित है, यानी कि उच्च रक्तचाप की समस्या से ग्रस्त है, उसे उन्हें उच्च रक्तचाप है। अब यहाँ पर दूसरी चीज़ क्या बता रहा है कि अगर भारत में इतनी ज़्यादा आबादी इससे प्रभावित है तो वहाँ पर जो इसकी जांच की जाती है वो बहुत ही कम है। मान लो अगर 100 लोग इससे पीड़ित हैं तो सिर्फ 37% यानी कि सिर्फ 37 लोग ही इस की जांच करवा पाते हैं और उनमें से भी केवल 30% को ही उपचार मिल पाता है। तो WHO की इस रिपोर्ट के अनुसार ऐसा कहा गया है कि जो उच्च रक्तचाप को अगर हम बेहतर तरीके से नियंत्रित कर पाते हैं तो भारत में 2040 तक कितने लोगों की हम जान बचा पाएंगे, तो 4.6 मिलियन लोगों की जान हम बचा पाएंगे। चलिए देख लेते हैं कि उच्च रक्तचाप के बारे में, उच्च रक्तचाप क्या होता है। सामान्य से अधिक अगर रक्तदाब हो, जो ब्लड प्रेशर है सामान्य से अधिक हो, तो उस स्थिति को कहा जाता है उच्च रक्तचाप। अब जो हमारा हार्ट है उसमें जो डायस्टोलिक होता है और साथ ही साथ एक सिस्टोलिक प्रोसीजर होता है, उस पर रक्तदाब को नापा जाता है और फिर ये बताया जाता है कि हमारा जो रक्तदाब है यानी कि जो ब्लड प्रेशर है वो कितना है।
अब यहाँ होता क्या है, जो हमारा हार्ट होता है, जब हार्ट होता है धड़कता है हमारा दिल, तो जब धड़कता है ये तो क्या किया जाता है, दो चरण होते हैं, एक में ये सिस्टोल होगा यानी कि संकुचित होगा। तो जब हार्ट संकुचित होता है तो क्या करता है, ब्लड को बाहर फेंकता है, ब्लड को अपने अंदर से बाहर धमनियों में डालता है और उससे जो ब्लड है पूरे शरीर में प्रवाह करता है। उस टाइम पर जो रक्त का प्रेशर होगा धमनियों में उसे कहा जाता है सिस्टोलिक रक्त दाब। साथ ही साथ जब हमारे हार्ट का संकुचन हो चुका यानी कि वो रक्त को बाहर फेंक चुका, उसके बाद क्या होगा, हमारा हार्ट थोड़ी देर तक आराम अवस्था में रहेगा, विराम की अवस्था में रहेगा। उस पोजीशन को कहा जाता है डायस्टोलिक। और उस टाइम पे जो हमारी धमनियां होंगी यानी कि जो हमारी आर्टरीज हैं उनमें जो ब्लड का प्रेशर होगा उसे कहा जाएगा डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। तो इन दोनों को ही माप कर ये पता लगाया जा सकता है कि हाइपरटेंशन है या नहीं। तो ये होता क्या है, दो धड़कनों के बीच में यानी कि जब दो हार्ट बीट के बीच में हमारा हार्ट रिलैक्स कर रहा होता है उस टाइम पे डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर नापा जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं एक रिपोर्ट। यहाँ पर हमने नेशनल हेल्थ सर्विस से एक रिपोर्ट ली है जिसके माध्यम से हम जान लेते हैं कि हाई ब्लड प्रेशर की स्टेजेस क्या-क्या होती हैं और किस इंसान का यानी कि किस एज ग्रुप का कितना ब्लड प्रेशर नॉर्मली होना चाहिए। और ये इसके लिए हमने सोर्स क्या लिया है, तो नेशनल हेल्थ सर्विस को हमने यहाँ पर सोर्स लिया है। तो सबसे पहले जान लेते हैं किस एज ग्रुप में कितना ब्लड प्रेशर होना चाहिए। तो अगर बात करते हैं, एक तरफ यहाँ हमने आयु लिखा है और उस आयु में भी पुरुष के लिए अलग होता है और स्त्री के लिए अलग होता है, यानी कि लेडीज़ के लिए अलग होता है। अगर है एज ग्रुप 18 से 39 साल की एज ग्रुप में है तो जो पुरुष होंगे इस एज ग्रुप के उनका नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होगा, उनका नॉर्मल ब्लड प्रेशर होगा 119/70, यानी कि जो सिस्टोलिक टाइम पे ब्लड प्रेशर होगा वो 119 होगा और डायस्टोलिक जो होगा वो 70 एम एम एच जी होगा। एम एम एच जी हमारी ब्लड प्रेशर को नापने की एक यूनिट होती है। दूसरा महिलाओं में कितना होगा, तो 110/68 एम एम एच जी होगा। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं 40 से उनसठ साल, 40 से उनसठ साल के अगर पुरुष हैं तो उनका ब्लड प्रेशर कितना होना चाहिए, तो 124/77 एम एम एच जी होना चाहिए। और वहीं पे अगर इसी एज ग्रुप की महिलाओं की बात करें तो कितना होना चाहिए, 122/77 एम एम एच जी होना चाहिए। इससे आगे बात करते हैं जो हमारी 60 या 60 से ज़्यादा के जो पुरुष हैं उनका कितना ब्लड प्रेशर होना चाहिए नॉर्मल, उनका ब्लड प्रेशर होता है एक सौ तैंतीस बटा उनहत्तर और वहीं पे इस एज ग्रुप की जो महिलाएं हैं उनका होता है एक सौ उनतालीस बटा अड़सठ एम एम एच जी। ये हमारा नॉर्मल एक ब्लड प्रेशर है जितना होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा है तो क्या कहा जाएगा, हाइपरटेंशन है। अब कितना है वो यहाँ पर बताई गई है कि कौन-कौन सी स्टेज हो सकती हैं। तो पहला आपको बता रहा है यहाँ पर ब्लड हाई ब्लड प्रेशर की स्टेजेस के बारे में बता रहा है। यहाँ बताया है कि सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर की सीमा क्या होगी और इधर बता रहा है डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर की सीमा क्या होगी।
बढ़ा हुआ रक्तचाप कब कहा जाएगा, कब कहा जाएगा कि आपका ब्लड प्रेशर हाई है? तो अगर आपका सिस्टोलिक कितना है, 120 से 129 mmHg आए तो क्या कहेंगे हम कि हमारा रक्तचाप जो है बढ़ा हुआ है। और डायस्टोलिक कितना है, 80 से कम हो, 80 से ज़्यादा नहीं, 80 से अगर कम है तो। अगर स्टेज वन की बात करते हैं, स्टेज वन हाइपरटेंशन की बात करते हैं, तो स्टेज वन हाइपरटेंशन कब कही जाएगी? जब सिस्टोलिक हमारा 130 से लेके 139 mmHg हो और डायस्टोलिक हमारा 80 से 89 mmHg हो, तो क्या कहेंगे हम, स्टेज वन हाइपरटेंशन है। स्टेज टू हाइपरटेंशन कब कहा जाएगा, हाई ब्लड प्रेशर कब कहा जाएगा? तो जब 40, 140 mmHg या उससे ऊपर हमारा सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर हो और 90 mmHg या उससे ऊपर हमारा डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर हो, तो कहेंगे कि stage two high blood pressure है। वहीं अगर बहुत ज़्यादा गंभीर स्थिति की बात की जाए, यानी कि खतरनाक स्थिति की बात की जाए, तो 180 mmHg या उससे ऊपर अगर सिस्टोलिक और 120 mmHg या उससे ऊपर डायस्टोलिक, अगर इतनी रेंज में आपका ब्लड प्रेशर आता है तो ये बहुत खतरनाक स्थिति होती है। इस स्थिति में तुरंत आपको डॉक्टर के पास जाके दिखाना चाहिए। अब देखते हैं कि इस हाई ब्लड प्रेशर के लिए उत्तरदायी कारक कौन-कौन से होते हैं, किन-किन कारणों से हमें ये हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है। सबसे पहले है कि अधिक नमक का सेवन करना, बहुत ज़्यादा नमक हमें सेवन नहीं करना चाहिए, नमक की एक सीमित मात्रा में हमें सेवन करना चाहिए। दूसरा, तंबाकू और शराब का सेवन, इसीलिए कहा जाता है कि तंबाकू का सेवन ना करें, शराब ना पिएं, क्योंकि इससे बहुत सारी बीमारियां होती हैं, जिसमें से एक है हमारा उच्च रक्तचाप। कम शारीरिक गतिविधियां, डॉक्टर्स भी आपको ये सलाह देते हैं कि शारीरिक गतिविधियां करते रहिए, डेली वॉक कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए। क्यों? क्योंकि इससे बहुत सारी बीमारियां होती हैं, ओबेसिटी की प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से हमें कोलेस्ट्रॉल और पता नहीं कौन-कौन सी बीमारियां हो जाती हैं। तो इससे हमारी एक बीमारी क्या होती है, उच्च रक्तचाप, साथ ही साथ हमारे यहाँ पे मोटापा भी बढ़ता है। आगे देखते हैं अगला इससे संबंधित जो प्रश्न है, प्रश्न क्या कहता है, global report on hypertension the race against silent killer निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा जारी की गई है? तो सबसे पहले आपको कह रहा है WHO, German watch, स्वास्थ्य मंत्रालय, भारत सरकार और रेड क्रॉस। तो किसके द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई थी? तो ये रिपोर्ट जारी की गई थी WHO द्वारा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए। चलिए अपना अगला टॉपिक देख लेते हैं। अगला टॉपिक क्या है? नासा का ओसिरिस-रेक्स क्षुद्रग्रह सैंपल कैप्सूल। अभी नासा का जो ये ओसिरिस-रेक्स है, ये क्या इसने, इस कैप्सूल ने क्या किया है, जो बेनू एक क्षुद्रग्रह है जो पृथ्वी के सबसे निकटतम क्षुद्रग्रह है, वहां से सैंपल लेके वापस आया है। ये पहला नासा का ऐसा मिशन है जो पृथ्वी के सबसे निकट बेनू क्षुद्रग्रह पर भेजा गया। और इसे लॉन्च कब किया गया था? तो इसे लॉन्च किया गया था वर्ष दो हज़ार सोलह में इसे लॉन्च किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं इसके बारे में। तो ये जो ओसिरिस-रेक्स का फुल फॉर्म देख लेते हैं। इसका फुल फॉर्म है origins spectral interpretation resource identification security regolith explorer mission. इसे कब लॉन्च किया गया था? तो वर्ष 2016 में इसे लॉन्च किया गया था। और किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो नासा द्वारा लॉन्च किया गया था। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, पृथ्वी के निकट जो क्षुद्रग्रह है बेनू, उसके पर्यवेक्षण के लिए भेजा गया ये नासा का पहला मिशन था। और इसने वर्ष 2020 में क्या किया था, वहां पर से कुछ धूल के कण और कुछ कंकड़ वहां से कलेक्ट करके उनके नमूने एकत्रित किए थे वर्ष 2020 में ही। और अब ये उन नमूनों को लेकर वापस पृथ्वी पर आ गया है। इस नमूनों का महत्व क्या होगा, इनसे फायदा क्या होगा? तो इससे हमें पृथ्वी के निर्माण से संबंधित जानकारी मिलेगी और सा, इसके साथ ही साथ जो हमारे कार्बनिक पदार्थ तथा जल की उपस्थिति के बारे में हम बेहतर जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। चलिए आगे देखते हैं कि जो क्षुद्र ग्रह होते हैं, ये क्षुद्र ग्रह होते क्या हैं। जिस तरीके से हमारे प्लैनेट सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, इसी तरीके से जो क्षुद्र ग्रह होते हैं वो भी सन के चारों ओर रिवॉल्व होते हैं। तो जो क्षुद्र ग्रह हैं ये चट्टानी पिंड होते हैं जो सूर्य के चारों ओर घूमते रहते हैं। ऐसा माना जाता है कि जिस टाइम पे हमारा सोलर सिस्टम बना उसके जो अवशेष बचे वही ये क्षुद्र ग्रह हैं, उन्हें ही क्षुद्र ग्रह के रूप में जाना जाता है। ये जो क्षुद्र ग्रह हैं इन्हें लघु ग्रह भी कहा जा सकता है, क्योंकि हमारे जो ग्रह हैं उनके कंपैरिजन में बहुत छोटे होते हैं और सूर्य के चारों ओर ग्रह की तरह ही ये परिक्रमा करते हैं। अब बात कर लेते हैं बेनू क्षुद्र ग्रह के बारे में। ये जो बेनू क्षुद्र ग्रह है ये बी प्रकार का एक क्षुद्र ग्रह है, यानी कि यहाँ पर जो महत्वपूर्ण मात्रा में कार्बन और कई अन्य खनिज धारित करता है। ये इसे बी टाइप क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि यहाँ पे कार्बन और बहुत सारे अन्य खनिज ये धारित करता है, जिसकी वजह से होता क्या है कि इस पे जो प्रकाश पड़ता है उसका ये चार प्रतिशत ही परावर्तित करता है। अगर यहाँ पर बात करते हैं पृथ्वी की, तो पृथ्वी क्या करती है, पृथ्वी पर जो प्रकाश पड़ता है उसका तकरीबन तीस प्रतिशत जो है परावर्तित कर देती है, यानी कि रिफ्लेक्ट कर देती है। वहीं जो दूसरा ग्रह है शुक्र, वो लगभग 65 प्रतिशत तक प्रकाश को परावर्तित कर देता है, रिफ्लेक्ट कर देता है जो सूर्य से उस पर आता है। यहाँ पर देखो बेनू जो क्षुद्र ग्रह है वो सौर मंडल के निर्माण के शुरुआती 10 मिलियन वर्षों में निर्मित हुआ था, ऐसा माना जाता है। और अरबों वर्षों के बाद भी इसमें बहुत अधिक संरचनात्मक परिवर्तन नहीं हुए हैं। इसका तात्पर्य यह है कि इसकी सतह के नीचे सौर मंडल की उत्पत्ति के समय के रसायन और चट्टानें मौजूद हैं, इसलिए इसे बहुत इंपॉर्टेंट माना जा रहा है कि वहाँ से ये सैंपल लेके आया है और हमें सौर मंडल की उत्पत्ति के समय के जो रसायन थे उनके बारे में और जो चट्टानें थी उनके बारे में जानकारी मिल सकेगी। चलिए इससे संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न कहता है ओसिरिस-रेक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, ये नासा का मिशन है, तो ये बिल्कुल सही है। इस मिशन को 2016 में लॉन्च किया गया था, तो ये भी सही है। और इसने 2020 में वहां पर नमूने एकत्रित किए थे और अब 2023 में ये लेकर उन्हें वापस आया है। तीसरा आपसे कह रहा है क्षुद्रग्रह रेयुगु से नमूने लेकर जो है पृथ्वी पर वापस लौटा है। कौन? ओसिरिस-रेक्स। तो किससे लेकर लौटा है? बेनू से। बेनू से ये नमूने लेकर वापस धरती पर लौटा है। अब पूछ रहा है आपसे कितने कथन सही हैं, कितने कथन सही हैं? तो दो कथन सही हैं, ये तीसरा गलत है, तो क्या आंसर हो जाएगा? केवल दो, बी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला टॉपिक देख लेते हैं। अगला टॉपिक हमारा क्या है? K2-18 B एक्सोप्लैनेट, जो बाह्य ग्रह होते हैं, जो हमारे सौरमंडल से बाहर के ग्रह होते हैं, उन्हें कहा जाता है एक्सोप्लैनेट। और ऐसा नहीं होता कि वो ऐसे ही घूम रहे होते हैं, वो भी किसी तारे, जिस तरीके से हमारे सौरमंडल में सूर्य के चारों ओर हम पर, हमारे जो ग्रह हैं परिक्रमण कर रहे हैं, इसी तरीके से वो भी किसी तारे के चारों ओर घूम रहे होते हैं। तो अभी जो नासा का जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है, उसने K2-18b नामक एक एक्सोप्लैनेट पर कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन की मौजूदगी का पता लगाया है। आगे देख लेते हैं ये K2-18b है क्या। ये एक बहुत छोटा बौने तारे के चारों ओर परिक्रमण करने वाला एक्सोप्लैनेट है, यानी कि हमारे सौरमंडल से बाहर का प्लेनेट है। और ये पृथ्वी से कितनी दूरी पर है? तो 120 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। पृथ्वी से 8.6 गुना ये बड़ा है। नोट कर लीजिए कि जैसे मैंने आपको बताया कि सूर्य के अलावा भी अन्य तारे हमारे अंतरिक्ष में हैं, तो वहाँ पर उन तारों की परिक्रमा करने वाले जो ग्रह होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? एक्सोप्लैनेट कहा जाता है, यानी कि बाह्य ग्रह कहा जाता है। चलिए आपको ये बता देते हैं जो हमारा जेम्स वेब टेलीस्कोप है नासा का, वो जो हबल टेलीस्कोप था उसका अनुवर्ती है और यह है इंफ्रारेड रेंज में काम करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली अंतरिक्ष टेलीस्कोप है। इसके हाई रिजोल्यूशन और हाई सेंसिटिविटी उपकरण इसे हबल स्पेस टेलीस्कोप की तुलना में बहुत पुराने और दूरस्थ और जो धुंधले पिंड होते हैं उन्हें देखने में भी सक्षम बनाता है। चलिए अब इस टॉपिक से संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। K2-18b के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक एक्सोप्लैनेट है, बाह्य प्लेनेट है, तो ये सही है। दूसरा, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन की पुष्टि हुई है। जैसा कि आपको बताया कि कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन के बारे में पता लगाया गया है, तो ये भी हमारा सही होगा। और ये जानकारी किसके माध्यम से दी गई है? तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप जो है नासा का, उसके द्वारा ये जानकारी जुटाई गई है, तो ये भी हमारा सही हो जाएगा। यहाँ पर तीनों ही हमारे सही हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? सभी तीन, यानी कि सी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला टॉपिक देखते हैं। अगला टॉपिक है हमारा सुपर ब्लू मून।
सुपर ब्लू मून किसे कहा जाता है? तो जब हमारी मून से संबंधित तीन घटनाएं एक साथ होती हैं तो उसे कहा जाता है सुपर ब्लू मून। अब ये तीन घटनाएं कौन-कौन सी होती हैं? एक पहली घटना ये होती है कि फुल मून होना चाहिए, फुल मून यानी कि पूर्णिमा होनी चाहिए। दूसरी घटना होती है कि सुपर मून होना चाहिए और तीसरी घटना होती है ब्लू मून, यानी कि तीनों घटना जब एक साथ घटित होती हैं तो उसे कहा जाता है सुपर ब्लू मून। अब देख लेते हैं ये तीनों घटनाएं होती क्या-क्या हैं। सबसे पहले बात करते हैं ब्लू मून की। तो ब्लू मून क्या होता है? जब एक ही मंथ में दो पूर्णिमा पड़ती हैं तो जो एक मंथ में जो दूसरी पूर्णिमा पड़ती है उस पूर्णिमा को ये दर्शाता है, उस पूर्णिमा को ये व्यक्त करता है। नॉर्मली क्या होता है कि एक मंथ में एक ही पूर्णिमा होती है, दो पूर्णिमा नहीं होती हैं, लेकिन बहुत रेयर ऐसा होता है। तो ये जो है एक दुर्लभ घटना है क्योंकि ऐसा बहुत रेयर होता है। और ये कितना होता है कि तीन प्रतिशत तक कहा जाता है कि अगर सौ बार हम फुल मून देख रहे हैं तो सिर्फ तीन प्रतिशत तक ही ब्लू मून हमें देखने को मिलता है। सिर्फ तीन प्रतिशत, आप सोच लीजिए कि सात से आठ साल में आपको सिर्फ तीन बार ब्लू मून देखने को मिलेगा। और सुपर मून कब होता है? सुपर मून तब होता है जब चंद्रमा अपने पैरेजी पर पैरेजी पर होता है और उस टाइम पर ही हमारा फुल मून हो जाए तो उसे कहा जाता है सुपर मून। अब ये देख लेते हैं कि पैरेजी क्या होता है। मान लीजिए ये हमारी अर्थ है और चंद्रमा इसके अराउंड ही रोटेट कर रहा है, तो जो पृथ्वी के सबसे निकट होगा जब चंद्रमा, तो उसे क्या कहा जाएगा? उसे कहा जाएगा पैरेजी, पैरेजी। और जब ये इससे दूर होगा तो इसे क्या कहा जाएगा? इसे कहा जाएगा अपोजी, इसे कहा जाएगा अपोजी। यहाँ पर जब फुल मून की घटना होगी, जब चंद्रमा पैरेजी में होगा और फुल मून की घटना होगी तो उसे क्या कहा जाता है? सुपर मून। क्या कहा जाएगा? Super moon. लेकिन वहीं अगर ये घटना ऐसे टाइम पर हो जब चंद्रमा अपोजी पर हो तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है माइक्रो मून, उसे कहा जाता है माइक्रो मून। अब ये चीज़ आपको समझ में आई कि एपोजी और पैरेजी क्या होते हैं। जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकटतम बिंदु पे होता है तो उसे कहा जाता है पैरेजी, और जब सबसे दूर बिंदु पे होता है उसे कहा जाता है अपोजी। इस पर जो चंद्रमा होता है फुल मून पड़ता है तो उसे सुपर मून और माइक्रो मून कहा जाता है। देखिए पैरेजी के बारे में आपको बता दें, अगर च, जो चंद्रमा है फुल मून पैरेजी पर होता है तो हमें जो अपोजी पर जब फुल मून हुआ था उसके कंपैरिजन में चंद्रमा कितना बड़ा दिखाई देता है, तो चौदह प्रतिशत तक चंद्रमा बड़ा दिखाई देता है और साथ ही साथ इसकी जो चमक होती है वो तीस प्रतिशत अधिक होती है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जो हमारा ब्लू मून होता है वो कब कितना होता है, तीन प्रतिशत होता है हमारी फुल मून का। जो हमारे फुल मून हम देखते हैं उसका सिर्फ तीन प्रतिशत ही हमारा ब्लू मून होता है।
तो इसलिए जो सुपर ब्लू मून है उसके बीच में बहुत ज़्यादा लंबा समय अवधि होती है, बहुत लंबा टाइम होता है, क्योंकि तीनों ही जो कंडीशन है वो एक साथ आनी चाहिए, जिसमें से ब्लू मून भी बहुत दुर्लभ है, तीन प्रतिशत तक ही देखने को मिलता है। तो ये तीनों जो कंडीशन है ये साथ में होनी चाहिए। तो इसका जो समय अवधि बताई गई है कि कितने समय अवधि में ये नॉर्मल होता है, तो ये कहा जाता है कि ये बीस साल में होता है, हो सकता है, यानी कि बीस साल तक की समय अवधि इसमें लग सकती है। लेकिन इसका जो एक औसत टाइम दिया गया है, औसत टाइम कितना दिया गया है, दस साल इसका औसत टाइम दिया गया है कि दस साल में हम सुपर ब्लू मून देख सकते हैं। अभी हाल ही में नासा ने बताया कि हमारा जो अभी जनवरी और मार्च दो हज़ार सैंतीस में हम सुपर ब्लू मून की एक जोड़ी को घटित देख पाएंगे, ऐसा नासा ने कहा है। चलिए इससे संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सुपर ब्लू मून घटना के संदर्भ में गलत है? क्या पूछ रहा है, गलत आपसे पूछ रहा है। पहला कहता है सुपर ब्लू मून तीन चंद्र घटनाओं यानी कि पूर्णिमा, सुपर मून और ब्लू मून का संगम है, ये हमारा सही हो जाएगा। दूसरा कथन आपसे कह रहा है ब्लू मून एक ही महीने के भीतर पड़ने वाली दूसरी पूर्णिमा को व्यक्त करता है, ये भी हमारा सही हो जाएगा। तीसरा कथन आपसे कह रहा है ब्लू मून की पहली शर्त सुपर मून है, यानी ये दोनों घटनाएं हमेशा साथ होती हैं, ये गलत हो जाएगा। ब्लू मून की ऐसी कोई शर्त नहीं होती कि सुपर मून होना चाहिए, बस फुल मून होना चाहिए, तो थर्ड हमारा गलत हो जाएगा। चौथा आपसे कह रहा है सुपर मून जब चंद्रमा पूर्ण होने के साथ साथ पृथ्वी के निकटतम बिंदु पर होता है तो उसे क्या कहा जाता है, सुपर मून कहा जाता है, यानी कि जब चंद्रमा पैरेजी पर होता है तो उसे सुपर मून कहा जाता है। तो ये हमारा कथन सही हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा हमारा, कौन सा कथन गलत है, तो सी हमारा गलत है। सी हमारा आंसर हो गया। आज की वीडियो में इतना ही। हमने आज की वीडियो में सितंबर मंथ में जो भी टॉपिक हमारे चर्चा में रहे उनको विस्तार पूर्वक यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश करी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अगली वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी अक्टूबर मंथ के करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।